इस विशे पर उद्बोधन प्रदान करने के लिए हमारे मद्धे में उपस्तित है दोक्टर एश्डी पाठक जी से निविदन करता हूं कि आप हमें इसे पर उद्बोधन प्रदान कर हमें अनुग्रहित करें और लाभान वीद करें I will start with the prayer Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwaraha Guru Sakshad Parabrahma Tasmen Shri Guru Venamaha Tasmen Shri Guru Venamaha With due respect to Swami Kualanandji, the organizers of the CME and all yoga lovers Yesterday we are discussing about the yogic practices for cardiovascular system disorders Today we are going to discuss digestive system disorders So first we will start with acidity Acidity, आज केल हम देखेंगे तो 80% लोगों का acidity होती है क्यों होती है क्योंकि हम एक्विसी सदी में रह रहे है और एक्विसी सदी इस कॉल्ड century of tension and because of tension the psychosomatic disorders are increasing and the first number in that is acidity हम तान तना बहुत लेते हैं और इसलिए हम आरे तुरंत acidity बढ़ जाती है और acidity बढ़ने से परस्व के दिन के lecture में हमने देखा कि acid level बढ़ती है तो यहां पर heartburns होते है जब वह acid ऊपर की तरफ चला जाता है तो heartburns होते है नीचे चले जाता है आगे दियोडेनम में तो वहां पर दियोडेनल अल्सर हो सकता है तो acidity यह हम शुरुवात के स्थिति में रोग देंगे उसका इलाज करेंगे तो हमें अल्सर होने की संभाना नहीं रहेगी अभी what are the causes of acidity first is mental tension as I told you 50% का कारण यह मानसिक तांटना है उसके बाद में बच्चे वे जो है उसमें होट स्पाइसी फूड बहुत तीखा खाना काना या फ्राइड फूड खाना जंग फूड खाना कि स्टेल फूड खाना और आजकल की जो नए कि मॉडर नीरा की जो आदत है smoking and drinking alcohol उसके वे उसे बच्चेवी acidity बढ़ती है कि एडी acidity कम करना है तो हमें पहले योग का अब्यास करेंगे यो का अब्यास करेंगे तो वहां पर हम पहुमकार गायतरी करेंगे क्रियायोग करेंगे मन शांत करेंगे विच्चार रहित करेंगे तो अइस्ताज प्रतिससत असीडिती वहां पे कम हो जाती है और फिर योगी डायट का पाइब कि योगी डायट जो इसको फॉलो करेंगे सपाइसिक नहींगे साथ भी फूल खाएंगे तो आईस्ते आईस्ते वह भी आसिडिती कम हो और फिर समझो कुछ बज गई तो उसके लिए हमने जल्द होतिया वोमन बताए था अभी एसीडिटी के सिम्टम्स क्या है लक्षण चाहें कि अप Chemistry के फ्रकें नाबी के उपर पेट का इस्सा है वहां पर हमें दर्द होता है जलन होता है प्र जादा मात्रम्स कारेंगे क्या करेंगे सोचते थे पिर कुछ खा लेते हैं प्रही हैं कभी पानी पी लेते हैं कभी दूद्ध पी लेते तो जब खाने से कभी-कभी दर्द कम हो जाता है अब यह acidity बहुत ही मात्रा में बढ़ गए सम्झोब आपने बहुत ही तीखा खाना खाते आपको शरीर को सहन नहीं होता है फिर भी आप खाते रहें फिर क्या होता है अब्भाइस दिया है कि यदि ज्यादा अशीड बढ़ेगा तो उसको बाहर फेक देता है यसलिए हमें वोमेटिंग होती है उल्टी होती है फिर ज्यादा मातर में अशीड तैयार होने के वज़े से समक से जटर से मेसेज जाता है हमारे ब्रेन को कि आरे बाबाई अशीड ब होता है सरदर्द होता है मा अभी अब धरत का होता है जिन लोगोंका का इसवीट के वह उनको अनुबह बताएंगे आपको कि भुका प्र को यह नहीं मुझे बहुत दर्द होता है और खाना खाली आट थोड़ा कुछ खाली Kolceних खाली है दो करने आधना बिस्केट कर लियह जटर का अंदर का मैं आपको बता रहा हूं इतना मुलायम होता है कि जब हम आपरेशन करते हैं आपरेशन करते समय यदि हम इस म्यूकोजा के आवरण के ऊपर हमारा हाथ ऐसा रगड़ा तो वहां पर खूनाना चालो जाता है इतना डेलिकेट है तो आप सोचो कि आप तीखा खाएंगे जंग फुड खाएंगे तो क्या होता होगा अभी अचिडिटी बढ़ेगी तो यह एसेड यहां पर आ जाएगा तो हमें हार्ट बन होते है और यह पाइलोरस है यह बाजू स्टमक है यह बाजू डियोडेनम है यह साइड में अलक असिडिक मीडियम है इसीड हो लारी रहेगी तो फिर क्या होता है कभी-कभी यहां पर आलसर होता ह। कि जादा इं तक कुछ दिन के बाद हमें घाक स्ट्रीक अल्सर होता है यह रहता है आब तो इसमें दो परक कैसे आप समझ सकते हैं योगा टीचर यह पेशन कहेंगा कि मुझे बहुत जलन होती है और फिर कुछ खाएगा तो दर्द कम हो जाता है तो उसका मतलब एक तो उसको एसीडिटी है और ज्यादा मातर में हो गए होगे तो यह डियोडेनल आल्ट सरें कि खा और घसेगा तो उसको ज़्यादा ज़र्द होता है जो पेशन को कुछ खाने के बाद दर्द कम होता है तो वो डियोडेनल आल्ट सरो सकता है जिसको ज़्यादा होता है वो गैस्टिक अल्सर हो सकता है तो यह उसके लक्षन है इस तमक है यहां पर हो गया तो gastric ulcer यहां पर duodenum में हो गया तुसको कहते हैं duodenal ulcer अभी इसके complications क्या है complications अभी यहां पर ulcer हो गया तो क्या होगा आपको कहें पर हाथ पर मार लग गया घाव हो गया कुछ दिन के बाद घाव भर जाता है कि ने भर जाता है तो क्या होता है वहां पर scar आता है घाव हो जाता है वन होता है व्रण होता है क्यों क्योंकि वह जगा अकुड जाती है अकुंचन होती है उसी प्रकार यहां पर यह अलसर हो गया तो यह अकुंचन हो जाएगी और यह रस्ता छोटा हो जाएगा तो यह काफी दिन तक चले रहेगा तो आइस्ते आइस्ते छोटा छोटा होते होते फिर क्या होता है एक दिन यह रस्ता एकदम वन हो जाता है तो उसको कहते है पाइलोरिक स्टिनोसिस तो यह एक कॉंप्लिकेशन हो गया पाइलोरिक स्टिनोसिस पहला तो बताए आपको कि गैस्ट्रिक अल्सर यहां पे हो गया तो यहां पे हो गया तो डियोडेनल अल्सर और इसमें यह रस्ता छोटा होते गया तो एक दिन क्यों थी हो सिपिए अभी हां पर समझाब्स्रों घ्यां यहां पर अलसर हो गया तो अलसर मतलब क्या और क्व दो ढ опять चिंगया तो क्या होगा इसके निचे अवारं के निचे रखता यह डारेक्ट कांटेक्ट में आएंगे इस यहां पर आने वाले फुड मट्रियल से तो कभी-कभी क्या होता उसको धक्का लग गया फट गई तो यहां पर खून आ सकता है उसको कहते है ब्लीदिंग हमेटमेसिस ब्लोड इंट तो वोमिटस तो पेशेंट में हाँ वोमिटिं विद ब्लड विकाज देगा फूम दिस वेसल और फूम दिस वेसल अभी यह हो गया दूसरा कॉम्टिकेशन आलोलीकस्टिनोसिस एंग हमेटमसिस अभी यह जो पेशेंट है यह कॉम्प्लिकेटिट प्रिप्टिक अलसर जो पेशेंट है उनको एक्टिव मेडिकल लाइन ज़रूरी होती है अभी हम अलो पैति में क्या ट्रिटमेंट देता है अलोपैति में हम क्या करते हैं ब्लैंड डाइट खाने को देते हैं पिना तिक्षा खाने का नॉन स्पाइसी पूर्ड खाने का और फिर दारू बीडी सिग्रेट तम्मकुने लेने का एंटैसिर देते हैं जेलुसील या डाइजिन एंड इससे भी प्रहात नहीं मिली तो फिर हमको उसको उपरेशन करना एक और चीज़ ध्यान में रखने लाइक है यह जब ट्रीट्मेंट करेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए गैस्ट्रिक अलसर जो है यहां पर जो होता है यह थोड़ा नटोरियस है यह कैंसर में बदली हो सकता है इसलिए कोई भी एसीडिक पेशन को हम योग का थेरपी दे सकते हैं लेकिन जिसको पक्का अलसर है तो गैस्ट्रिक अलसर होगा तो वो चैंसर हो सकता है इसलिए उसको हम योग की थेरपी में ऐसा नहीं कह सकते हैं ठीक है तुम योगा में आजेगा सब कुछ अच्छा हो जाएगा यह जी गैस्ट्रिक अलसर का पेशन्ट है तो हम उसको योगा काभ्यास दे सकते हैं मगर उसको हर तीन मैने को गैस्ट्रोस्कोपी जो दुर्बिन से तपास करते हैं उससे यह अलसर की साइज देखना जरूरी है क्योंकि यह साइज बढ़ गई तो वो कैंसर में बदली हो स अब यह जो करता है और आप उसको देते रहेंगे योग काभ्यास और वो बोलेगा है मैं तो यह काभ्यास करता था और फिर मुझे कैंसर हो गया तो इसलिए क्या गैस्ट्रिक अलसर का पेशन्ट होगा तो उसको डॉक्टर के पास ही इलाज करना जरूरी है तो डियोडेनल अलसर का पेशन्ट होगा यहां पर कुछ स्टिनोसिस नहीं है ब्लीडिंग नहीं है तो हम उसको योग काभ्यास दे सकते हैं ये हैँ अब क्या क्या विश्मेशर्द देज सकते हम तो सबसे पहले हम ने पर सब्सुंभें लेक्शर में देका तो के वामन दौटिही देस्ट नोहीं गारणा दूति दे सकते हैं जो उसको आसानी से कर सकता है अभी एक अब करने का अबार करना हैं तो हपते में 15 दिन में दो बार करो या कभी आप खाना खाने के लिए गए कहें पर बहुत ज्यादा थी खाता आपको बहुत यहां पर हार्ट बर्ण हो रहा है मतलब असीड़ी बढ़ गई है तो फिर हम धोती कर सकते हैं अब यह जहां पर असीड त्यार हो गया था उसको हम निकाल दिया लेकिनिंद इसीड कम करने की प्रक्रिया भी तो करना बढ़ना ही न जैसे फायर में पानी डालोगे और एल डालोगे तो आग बुझेगी नहीं बुझेगे आपको पानी भी आए लेकिन आइल जो डालते ओं करना है तो उसी प्रकार अब ही चथर में इसी चाहिए में ठाउं से तैयार होता है तो यहां से मेंदू से वहांसे तो God will do, will do Pranadharana, then will do Unloom Milom, Omkar, Gayatri, इसे मन शानत हो जाएगा, यदि मन शानत हो जाएगा तो सिंपटेटिक अक्टिविटी कम हो जाएगी, पारसिंपटेटिक अक्टिविटी बढ़ेगी, अडिनलन सिक्रिशन कम हो जाएगा, असिर सिक्रिशन कम होगा, और पिर हमें असिड्य नहीं होगी तो यह फाइदा हमें योगिक प्रैक्टिस से हो सकता है उसमें और हम उज्जेई का आप ब्याज़ दे सकते शितली का आप ब्याज़ दे सकते जिसके जो हमारा मन शान्त होने को मदद हो जाती है अब कुछ क्रिया जो है वह पूरे शरीर के सभी सिस्टीम सही डंग से काम करने के लिए उसको ऑक्सीजन सही ह난 चाहिए अभी आईसा है तो कहथ है तो पैपालवाति करेति संद्स का पालवाती without forceful exhalation and give it as per the patient's capacity without forceful exhalation and slowly to increase as per capacity 10-20 stroke से शुरू कीजे आइस्टे आइस्टे हम बढ़ा सकते है फिर बाकी जो क्रिया है मंतर चांटिंग उससे मन शान्त होता है meditation उससे और लाब होता है ताकि हमारा मन पूरा शान्त हो जाएगा तो adrenaline secretion कम हो जाएगा acidity कम हो जाएगे फिर हमें एक ही अंगल से नहीं देखना है तो पूरे शरीड की flexibility भी maintain करना चाहिए उसके लिए हम थोड़े आसन देंगे उसको जिस जो आसन करने से उसके पेट के ऊपर ज्यादा तानावन नहीं आएगा लेकिन पूरे शरीड की flexibility maintain की जाएगे तो उसमें हम क्या देंगे आर्दा आलासन तीन राउन पावन मुक्तासन वित वन लेक दोनों लेक का नहीं देने का साथ में परवतासन ताडासन, चक्रासन, क्रोकडाइल पोजेश, पीट के ऊपर लेटके दोनों पायर गुटने में मोड़के दोनों लेट साइड गर्दन राइट साइड फिर अपोजिट साइड इस वे इकंडू पहले लास्ट टाम हम बताया कि योग यह होलिस्टिक अप्रोच एट टेक्स केर अफ आल सिस्टिम्स अफ दोड़ी इसलिए मुझे अचिड़ी तो फिर मैं सिर्फ मेडिटेशन करेगा सिर्फ धर्टी करेगा बाक्यों कुछ नहीं करेगा तो ऐसा नहीं चलेगा उसको सभ योग मोडिल जो है जो पताया गया वो आहिस्ते आहिस्ते अपने क्षमता के नुसार करना है परसंसेट कॉम्प्लिकेशन सफ अफ अलसर शुड़ नाट डू धोटी यूज्यूली देनिट मेडिकल लाइन अफ ट्रीटमें क्यों कि यह असीड जो है यहां पे ज्यादा मात पितरा में होने के वाज़ से यह पाइलोरिक स्टेन्सिस हो गया रस्ता छोटा हो गया अभी यह रस्ता हो गया उसको वहштuszक हो मं當 करना नहीं है फिर इसको ब्लीडिंग टेंड्रीअ जिस έχ खून tam आता है उल्टी में वो क्या करेगा यह धोती नहीं करेगा क्योंकि जब धोती करते हैं हम 5-6 पानी पीते हैं और फिर वमन करके निकलते हैं उसलिए हम क्या करते हैं दोनों उंगले से गले में घर्शन करते हैं पेट अंदर करते हैं जोर लगाते हैं और पानी बाहर निकलता ह तो यह जोर लगाने से नस और फड़ सकती है और और खुना सकता है इसलिए जिनको पैलोरिक स्टिनोसिस है या जिनको ब्लीडिंग टेंडनसी है वो लोग धोती नहीं करेंगे वो क्या करेंगे सिर्फ दो ग्लास पानी पिना सबेरे और एक गंटा या चालीस मिनिट कुछ ने लेना जो डियोडिनल अलसर है पक्का डियोडिनल अलसर है हमें पता नहीं है कि वो कौन से स्टेज में है उसने पूरा यह आकुंचन करके पालोरिक स्टिनोसिस हो गया है का यह मालूम नहीं है जिन पेशन को पालोरिक स्टिनोसिस नहीं है लेकिन डियोडिनल अलसर है या गैस्ट्रिक अलसर है ऐसे लोगों को हम थोड़ा रिकोशन लेके ही योग का बैस देंगे उनको कहेंगे कि आप गैस्ट्रोस्कोपी विकार यह दोनों भी पेशन्ट दुरुबिन से तपास करक चाहिए दोती के बाद में जब आप पेशन को वमन करने के लिए कहेंगे तो दो प्रिकोशन्स आपको लेना है एक कि उसको ब्लड प्रेशर है क्या डाइबिट इंपलड़ अटक आया था क्या इसके बारे में हम उसकी एंक्वारी करेंगे इसलिए यहां पर बताया हमने द दूसरे दिनों पर प्रेशर है हाई अटक है लेकिन अचीडि ए तो फिर हम उसको दोती नहीं दे सकते हैं तो पहले यह पूछना जरूरी है अचीडिटी का है पेशन्ट भाई लेकिन आपको ब्लड प्रेशर है क्या हाँ अट अचीड का ये होगा तो उसको बाद मार्वन तो इसलिए यह क्यों होगया, एक तो बहुत सिंपल चीज नाखुन बढ़े होंगे, यदि नाखुन बढ़े होंगे और वो वमन के लिए स्ट्रगल करेगा तो यह जो नाखुन है, गले के पीछे के आवरण को हर्म करेगा और वहाँ से खुन आता है, तो यह एक हो गया, इस तो उसको पहले नेल ट्रिम किया है कि ने देखना जरूरी है। दूसरी बात उसको ब्लड प्रिस्चर आई क्या, हार्ट अटक आयत का वो पुछना है। तिसरी बात यदि आप उसको वोमन करने के लिए कहेंगे। बहतर है कि आप आपके सामने करने लगा है। यदि नहीं त तो उसको यह कहना है कि पानी पिया और फिर घर्शन करके पानी निकालने की कोशिश की 5-6 गलास पानी पिया था, लेकिन एक ही गलास निकला तो फिर और स्ट्रगल मत करो, और जोर जोर से यह मत करो। नहीं तो तकलीव हो सकती है। तो यह प्रिकॉशन आमें ध्यान रखन है, फिर पाइलरी इप्स्ट्रेनुस स्ट्रील सर गैस्ट्रील सर के पेशेंट को जितना हो mocा अथा पूरी मातरा में योग का प्वैस देंगे लेकिन बमन नहीं देंगे, क्योंकि यूँजरी इस अल्सर सच्ट्रील सर शे पीजिश सोसेटेटरवे अो क्लोर हैड्रिया, म जो बचा हुआ ऐसे वह भी निकल जाएगा तो उसका पच्चन जो है वो खराब हो जाएगा इसलिए गैस्ट्रिक अल्सर के पेशंट को वोमन कभी भी हमें देना नहीं है तो यह सब हो गया अश्रीटी के बारे में अभी हम आगे चलते हैं तो पहले मैंने बताए था कि कई लोगों के ऐसे वह नहीं होते हैं कि टीबी होता है मतलों क्या सिर्फ फिपड़े का होता है लेकिन फिपड़े का नियुक्त चरिर के किसी भी आंग का टीबी हो सकता है और दूसरा कॉमन जो है एरिया हो है अतड़ियों का टीबी तो यूजुएली इत ब्लडबोन इंफेक्शन खून में से इंफेक्शन अतड़ियों में जाता है और वहां पर टीबी हो जाता है अभी आतड़ी जो है 39 पूट आतड़ी मैंने बता आको कि 23 पूट छोटी आतड़ आतड़ी जादा मातर में होती है वहां पर क्या होता है अभी टीबर्कुलस इसका अलसर हो जाता है अलसर हो गया तो यह जो अतड़ी है अलसर हो गया यह जो घौ भरेगा तो क्या होगा रस्ता छोटा हो जाएगा तो इसको कहते स्ट्रिक्चर अभी स्ट्रिक्चर हो गया अभी आतरियों की स्टिक्टर हो गया, यह जो हमारा अननना है, यह है लुक्षेयस है, यह हां पे यह जो ज्यादा मातर में टी-वि होता है, अभी यह समझों, यह आतरियों की है, ऐलसर हो गया, यह जब घव भरेगा, तो क्या होगा? वो रस्ता च्छोटा हो जाएगा, यह पर पंचन आगे चले आएगा आगे आएगा यहां तक आजाएगा तो हांपए रूप जाएगा क्यों क्यों रास्ता छोटा हो गया है अभी हम इसी इस L मात्रह में ज्यादा बार खाते रहेंगे तो क्या होगा यह फैलते जाएगा फुलते जाएगा और उसको कहते intestinal obstruction तो यह obstruction हो सकता है इसलिए TB के patient को पहले तो बात यह है कि anti-TB treatment लेना है अब यह इसने structure होगा यह रस्ता चोटा हो जाएगा फिर यह पीछे जमा होने के वैसे distension हो जाएगा और समझा अब ध्यान नहीं दिया और खाते रहे तो क्या होता है यहां पर फट जा सकता है उसको परफोरेशन तो यह complication tuberculosis से हो सकते है इसलिए हमें ध्यान देना है कि patient को पुरण योग के वरगा में नहीं लेना है उसकी कि पूरी history आपको मालूम होना चाहिए क्या हुआ था क्या treatment डिए थी operation किया था क्या operation में क्या निकला था आप तड़ी पढ़ गई थी क्या तड़ी narrow हो गई ती structure हो गई ती फिरो उतना हिस्सा काटके हम जोड़ दिया थे क्या उसको कहते रिसेक्शन अनस्ट्रमसिस ऐसा कुछ किया है कि उसके पहले जानकरी लेना ज़रूरी है अब टीबी अब्डविन होगा तो उसको लक्षन क्या होते है लो ग्रेड फिवर भूक नहीं लगती है उल्टी होती है पेट फुल जाता है और कॉंस्टिपिशन और यह जो आगे का हिस्टा है यह यह बंद होने के वाई से यहां से आगे जाता है नहीं आन फिर यहां पे दो-चेर दिन के बाद क्या होते है पूरा खाली हो जाता है तो फिर ठोट्टी ने उसको कहते कॉंस्टिपेशन तो इस अब्ची आप्डविन अभी टीवी अब डामिन ये पूरी नौ महने की दवाईली तो पूरी तरह से ठीक हो सकता है इट कैन वी क्यूर्ड विट नाइन मंस एंटी टुबर्कुलिस लायन ओप ट्रीटमेंट अभी पूराने जमाने में नौ महने की त्रीटमेंट देचे ते अभी चार महने के एक उ पूरी मात्रा में उसने यह दी दवाईली तो ठीक हो सकता है मगर अलोपैट्य ट्रीटमेंट नहीं लेना फिर सिर्प मैं योग का बैस करोगा ठीक होगा ऐसा नहीं हो सकता है यह इंट विल भी ऐज़े अज़ेशन ठेरपी लेकिन टीवी एबडॉमीन के पेशन को हम फूल गया यह हो गया तो ऐसे पेशन को पेट के ऊपर कोई भी आसन का क्रिया का ज्यादा असर नहीं होगा वही अभ्यास हम दे सकते हैं तो पहले क्या हम देंगे प्रानधारणा लाइट का पालवाति क्योंकि आगे इन पेट के ऊपर प्रेशर आ सकता है फोर्सफुल एक वाड़ी हिलिंग के लिए बहुत अच्छी तरह से उसका उप्योग होता है फिर उज्जेई शीतली मेडिटेशन अभी आसनों का अभ्यास कुन सा देंगे हम जो आसन करने से हमारे पेट के ऊपर कुछ भी तणाव नहीं आएगा कुछ डिसकंपर नहीं होगा वह हम दे सकते हैं अभी इसमें क्या दे सकते हम पीट के ऊपर लेट गया सुपाई उसमें हम आर्दाहल आसन एक पैर से दे सकते हैं 30 डिगरी 45 डिगरी 60 डिगरी उससे प्रेशर आएगा और उसके तकलिफ हो सकती है अलगे के कुछ से आसन कर सकते है सीटिंग में शुका अर्दपदमासन पदमासन ऐस पर कपैसिटी खड़े रहे के कुछ से कर सकते हैं ताड़ असन और साइड़ वेंद्नी चक्राशन वह आराम से कर सकता है तो यह अब्यास ह हो गया और साथ में हमें यह स्ट्रेस देना है कि हैस्टू कंटिन्यू एंटी टुबर्कुलस लाइन ओप ट्रीट्मेंट ऐस पर दर्वाइस ऑप मेडिकल डॉक्टर वह कभी भी दवाई नहीं चोड़ेगा और उसको अगनिसार उडियान यह तो कभी भी ने देंगे क्योंक थोड़ी विमारीतियों बर सकती है अभी उसके आगे हम आएंगे अपेंडिक्स कहां पर होता है यह पेट के राइट साइड को यह नीचे के हिस्से में यहां पर यह छोटी आतड़ी और यहां से बड़ी आतड़ी सुरू होती है तो इसके जंग्शन पर यह दिख रहा है आपको एक छोटा इस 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 कॉल्ड़ अपनेडिक्स इसको यूमन बाड़ी में कुछ फंक्शन नहीं है लेकिन यह वो तकलिव देता है तो फिर बहुत तकलिव होती है उसको जब infection होता है तो उसको कहते है आपनेडिशाइटिस और उसको कुछ काम नहीं है अपनी शरीर इसलिए खराब हो गया तो हम उसको निकाल देते एक्पेंडिक्स ओप्रेशन करके निकाल देते हैं लक्षन क्या होते है इसलिए पेशन को राइट साइड के पेट में लोर साइड में ज़े दर्द होगा बहुत भारी मात्रा में फिर उल्टी हो सकती है और यह पेशन यह आपरेशन करना जरूरी है योगा विल नॉट हैल्प मच इन इस केस यह तो भी आपरेटेट इमीजेटल सो इट कमस अंडर एक्विट कंडिशन सो एक्विट कंडिशन इटस्टीट विट विट अलोपैथी क्राणी कभी कभी क्या होता है हाँ थोड़ा सा दर्द हो गया द इसको आपरेशन की जरूरी होती है अब आगे आएंगे हम कौलाइटिस मतलब यह जो बढ़ी आतड़ी है उसको कहते कोलॉं इसको कहते एसेंडिंग को लॉन इसको कहते ट्रांसवर्स कोलॉन इसको कहते descending colon इसको कहते sigmoid colon और फिरे rectum anal canal है अब यह colon जो है इसका जो इन्फेक्शन होता है तो उसको कहते कोलाइटिस अब यह कैसे होता है तो एक तो एंटा में हिस्टोलीटिका जिसको हम कावनली कहते कि अमीबियासिस जो हद गाड़ी पर वड़ा पाउ खाता है बाहर आनाजीनिक फूर खाता है उसको काफी मात्रा में अमीबियासिस होता है दूसरा है ज्यादा मात्रा में वह मानसिक तान टनाओ के वएसे होता है इसमें किसी प्रकार की और्गयनिजम या बैक्ट्रिया नहीं है सिम्टम्स क्या होते है लक्षण क्या होते है बुखार आता है पेट में बहुत बारी मात्रा में दर्द होता है लूज मोशन होते है बाड़ी विकनिस होता है और उल्टिया और लूज मोशन होने के वज़े से होता है क्योंकि पानी, water loss होता है, electrolyte imbalance होता है. Treatment क्या है? Specific anti-amivic treatment should be given. Once acute condition is over, can give yoga as an adjuvant therapy. Ulcerative colitis, the cause of ulcerative colitis is not known. क्यों? क्योंकि it is abnormal response by the body's immune system. It may be also overreacting to normal bacteria in a digestive tract. इसमें क्या होता है? तो अतरी जो है, उसके अंदर से जो अवरन है, उसका inflammation होता है. वहाँ पर पर कभी ulcer हो जाते है, ulcer होने के वाई से फिर lose motion हो जाते है, दर्द होता है. और कभी-कभी यह थोड़ी area में रहेगा या पूरी कभी पूरा colon में हो सकता है. तो यह पूरे colon में जब होता है, तभी यह जादा मात्रा में dangerous रहता है. इसकी treatment क्या है? specific anti-amoebic treatment in amoebiasis and ulcerative colitis, it has got another specific treatment which patient has to take. ना यह जो ulcerative colitis है, this can affect any people of any age, कुन से यह उमर के लोगों को हो सकता है, लेकिन usually यह 30 साल के बाद दिखाए पड़ता है. symptoms क्या है? पेट में दर्द होता है, sundas में, toilet में खुन जाता है, फिर बुखार आता है, joint pain रहते हैं, बजन कम हो जाता है, भूख नहीं लगती है, दिन में बार-बार loose motions हो जाते हैं, उसके वैसे dehydration होता है, electrolyte imbalance होता है. अब यह symptoms आते जाते रहते हैं, कभी आएगा 8-10 दिन, वो एक्टम तकलिफ serious रहेगा, फिर 8 दिन के बाद भी ठीक लग रहा है, so automatic remission होते है, diagnosis उसका usually दुर्बिन का तपस करके हो जाता है, और biopsy करके उसका confirmation होता है, treatment उसको specific medical line of treatment लेना है, एक बार वो chronic हो गया, तो हम उ उसको yoga as a adjunct therapy दे सकते है, अभी adjunct therapy में क्या देंगे, हमने देखा कि यह मानसिक तान तरणों से ज्यादा मत्रम है, तो मानसिक तान तरणों काउम करने के लिए क्लिए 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 है, तो एक तो पराण धारना है, फिर अनलोम विलोम, ओंकार गायत्री, उज्य meditation यह, कपालभाती, oxygenation सही होने के लिए, लेकिन यह पेट में तकलिव है, इसलिए हम forceful exhalation की कपालभाती नहीं देंगे, उसको light कपालभाती without forceful exhalation दे सकते है, फिर आसनों का अभ्यास कुन सा दे सकते है, जो आसन हमारे पेट के उपर pressure नहीं लाएंगी, फेश्ट के उप पर तणाव नहीं होगा, वह आसन कर सकते, क्यों करना है, क्योंकि हमें, we have to maintain the flexibility of the other part of the body, तो उसमें क्या दे सकते हैं, प्रोकड़ाइल पुझे दे सकते हैं, आर्दा अलासन दे सकते हैं, पेट के उपर किसी विप्रकार का आसन हमें देना नहीं है, सुकासन, अर्दा पद यासन में पेट के उपर प्रेशर आता है, और फिर तकलिफ हो सकते, इसलिए हम यासन नहीं देंगे, अगला प्रॉब्लम है, डायरिया, मतलब लूज मोशन, यह कभी-कभी क्या होता है, फुड़ पोईजनिंग के वज़े से होता है, या कभी बहुत स्पाइसी खाया, तो कभी-कभी क्या होता है, मैं बता है कि हथगारी पे बड़ा पाउखाया हुआ, जो बनाने वाला अदमी है, उसने हाईजने के लिए नहीं बनाया होगा, तो हमें उसका इंफेक्शन हो सकता है, और इट अफेंस देंटेस्टाइन, और कभी-कभी गंदा पानी पीने से भी ह हो सकता है, तो लूजमोसिंस से इलेक्टराइट इंबलेंस होता है, वाटर रिया लॉस होता है, डिस कम्स अंडर अकुट कंदिशन, तो इस पेशेंट निद्स मेडिकल लाइन आप ट्रीट्मेंट, ना कमिं तो दे लिवर, लिवर इस दे स्टोरास इन आर बोड़ी, इस जो परदा है चाती और पेट विलक करने वाला, इसके नीचे राइट सेड में इतना बड़ा लिवर होता है, तो यह स्टोरास है, यहां पे सब ग्लुकोस, फायाट यह सब स्टोर करके रखा जाता है, और वो बाइल तयार करता है, और यह बाइल, यह जो यहां पे जठर में, that is acid, पित्त खौल गया बोलते हैं, तो हमारा पित्त जठर में ज्यादा मात्रा में तयार हो गया, लेकिन पित्त शे में जो पित्त है, वो असेड नहीं है, वो बाइल है, दो बाइल is a secretion by the liver, तो यह फरक है, और पित्त शे में फत्री हो गया, यह मतलब देखेंगे, अभी यह liver जो है, it has got a very good reserve, जब तक 80% liver damage नहीं होता है, तब तक हमें कुछ पता नहीं चलता है, क्यों बाडी ट्राइस to compromise, जब 80% से ज्यादा लिवर खराब हो जाता है, तो फिर उसकों लक्षन डिखाई देजने शुरू हो जाते है, अभी इसमें पहला एक पुर्ण सोचेंगे हम jaundice, पीलिया जो बोलते हिंदी में, इसमें क्या होता है, आख पीली रंग के हो जाती है, जब पिशाब होता है, यह infective हो सकता है यह obstructive हो सकता है, और इसको कहते है medical jaundice यह surgical jaundice, अभी medical jaundice यह infective, इसमें लक्षन क्या है, आखे पीली होना, कान मैसुस होगी, body weakness आएगा, भूख नहीं लगेगी, नाश्या होगा, वामिटिंग होगी, इन्वेस्टिकेशन सिसमें क्या करते है, पिशाब टेस्ट करते है, ब्लड टेस्ट करते है, सिरु बिलिरूरूबिन की, हज़ोट और इस से लिवर कितना खराब हो, उसका पता चलता है, अभी इसकी treatment, allopathy में, it is acute condition and should be treated with medical line of treatment, usually हम complete bed rest देते है, high glucose intake देते है, जो लिवर का खुराक है, फिर medicine for nausea or vomiting, symptomatric treatment है, now this is acute condition, so medical line of treatment is necessary, yoga will not play any role in that, ये लिवर है बता हमें आपको, फिर आब आगे आएँ हैं, सर्जिकल जोंडिस्ट, पहले हैं, पहले हैं, पहले ह हमने देखा, infective या medical jaundice, दुसरा है surgical jaundice, इसमें क्या होता है, ये जो liver है, ये bile त्यार करता है, और ये bile अतलियो में, cystic duct से फेका जाता है, अभी इसमें यहां पर कहीं पर भी obstruction आ गया, तो ये bile वहीं पर जमा रहेगा, और फिरो खुन में जाके, पर्सन विल्ट यालोने that means, यहां पर कहीं तो भी obstruction है, symptoms क्या रहेते हैं लक्षन, आखे पिली होता है, पिशा पिला होता है, फिर body weakness होता है, tired feeling होता है, loss of overdose, भी होता है, लेकिन उसमें फिवर जादा मात्र में नहीं रहता है, और दरद नहीं रहता है, and usually it is diagnosed with the help of investigations, कहां पर block है, कहां पर obstruction है, वो देख्थे हमें उसके treatment देना है, तो again it will come in acute condition, medical line of treatment is a necessary thing, cirrhosis of liver, cirrhosis मतलब यह लिवर की बिमारी है, जब लिवर खराब हो जाता है, 80% से ज्यादा, तो it is replaced by the fibrosis of the liver, it is usually seen in drinking alcohol, जो लोग alcohol रोज लेते हैं, उन लोगों में ज्यादा मात्र में दिखाए देता है, फिर जिनक पहले कभी जांडिस हुआ तो लोगों में हो सकता है, या और कुछ ऐसे लिवर के बिमारियोति उसमें हो सकता है, अभी इसमें लिवर एक बार खराब हो गया, तो there is no regeneration in the liver, symptoms क्या है, फिर पीलिया दिखेगा, पेट में दर्द होगा, पेट फुल जाएगा, पेट में पान पासना, गॉल ब्लाडर स्टोन्स, अभी मैंने आपको बताया था कि पित्ता शे, जो लिवर का सिक्रिशन से वो जमा होते हैं, और गॉल ब्लाडर में जब जमा हो जाता है, फिर जब जरूरत पड़ेगे तो गॉल ब्लाडर कॉंट्रेक्ट होता है, और ओ बाइल आतरियों स्टोन्स, पासस अपित्ला ब्लाडर स्टोन्स, अव यह हिस्से में बहुत ज्यादा मात्रा में दर्द होगा, उल्टी होगी भुखार होगा, पीलिया होगा, अभी स्टोन से, राढ बोलते हम, ऐसे होगा तो हम योंद्धत का ब्या दे सकते हो उसको अकुट कंडिशन में नहीं जब उसको दर्द होता है तभी हम कुछ नहीं दे सकते हैं उसको इलाज करना ही जरूरी है मेडिकल लेकिन उसके बाद में यदी सलज होगी बाद में सोनोग्राफी की और पता चला कि इसमें पत्री है पित तर्शे में और वस रा की जैसे सल है तो ऐसे लोग को आप योगा दे सकते हैं और यू कैन अब्जर्विम एवरी सिक्स मन्सी शुट दू सोनोग्राफी तो सी वेदर दे साइज अब इस तो इनक्रेजिंग देन यह सू टेक मेडिकल लान अफ ट्रीट्मेंट क्योंकि बड़ा यह फत्री हो गया तो वहां से पास नहीं हो गया तो अब्स्रेक्शन करेगा तो उसको अप्रेशन करके निकालना पड़ सकता है हां अईरोएज में कुछ दवा होगी मुझे पता नहीं है कि अईरोएज दवा दे कि उसको हम पिगला सकते है तो कर सकते है पूलिस स्टाइटिस मतलब जो गॉल्डर में आ होता है पेशन को राइट साड में बहुत जोर से दर्द होगा उल्टी होगी बुखार रहेगा पिलिया होगा और जब हम तपास करेंगे और सोनोग्राफिक करेंगे तो हमें उसका डाइगनोसिस निदन हो सकता है यह एकूट कंडिशन में आता है इसलिए उसको मेडिकल ल बाइल यहां से इस नली से यह गौल ब्लाडर में आता है यहां पर स्टोर किया जाता है जब जरूरत होती है जब खाना खाते हम खाना खाने के बाद दो गहंटे के बाद जब यहां का जो खाना है वो आगे चले जाता है यहां पर तभी यहां से यह गौल ब्लाडर कॉंट आएगा और फिर बाइल आगे जायेगा नहीं उसको कहते है शर्जिकल जॉंडिस या अब्सक्टिव जॉंडिस जब इसका इंफेक्शन होता है गॉल बैडर का तो उसको कहते है कोलिसीस्टाइटिस आगे गाएंगे हम हिपाटोमा लिवर हिपाटोमा मिन्स लिवर का कैंसर लिवर का कैंसर इस यूजुवली सिरिंद पेशेंट्स हैं लिवर की बिमारी हुए थी ऐसे लोगों को कभी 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 लिवर का कैंसर हो सकता है इसमें तकलिप क्या रहेगी लक्षेंड क्या रहेगी राइट साड़ कहाँ पर है जातियों पेट अलग करने जो डाइफ्राम में उसके नीचे राइट साड़ में लिवर है तो वहां पर आपको दिखाए देंगे अभी एक एंसर है तो इसको मेडिकल लाइन ऑफ ट्रीटमेंट लेना ही जरूरी है अभी उसको यूज्वेली ऑपरेशन्स अगरे नहीं करते हैं क्योंकि लिवर काफी बड़ा है और लिवर का सर्जिरी अभी चालू हुआ है जस-पंदरा साल से ले बताना चाहिए कि यह योगा करेगा लेकिन उसे ठीक होगा इसके हम गयारंटी नहीं देते क्योंकि दे शुट नाट बे अंडर फॉल्स अजंशन कि अभी योगा कर रहा है तो ठीक हो जाएगा ऐसा नहीं होता है पैंक्रियाटाइटिस स्वाधुपिंड यह जो है इस इस पैंक्रियाट यह जठर है जठर के पीछे यहां पर रहता है स्वाधुपिंड यह जो होता है तो जो लोग रोज अल्कॉल कंदम्चन करते हैं उनको होता है जिनको लॉंग स्टेंडिंग डाइबिटेस है उनको भी कभी कभी हो सकता है यह जब यह गॉल ब्लाइडर में स्टोन है तो यह यहां पर आके यह ब्लॉक कर दिया तो यहां से जो इंशुलिन तयार तो आगे नहीं आएगा अल्गता है जब वो चलने फिरने लगता है लेकिन क्रावनिक प्रैंग्रेटेट इसे तो डाइबिटी से तो फिर ऐसे इसको योगा एड्जुन थेरपी करके दे सकते हैं वी कैंसर अप दे इंटेस्टेंस इस तो फेक्ट अथे अन्यनलिका से जठर डुडड़ै चोटी आतडी बड़ी आतडी असंडिंग कोलान ट्रांसवर्स कोलान डिसंडिंग कोलान सिग्माल कोनौर्ण रेक्रम अनल कोनौर्ण कौन से भी किसी भी एरिया को कांसर हो सकता है युजिली श्यम्टम्स क्या रहेगे लक्षन क्या रहेगी उसको लॉस अ वे ट्राइगा लॉस अ प्टेटर रहेगा ब्लीडिंग पर रेक्टम रहेगा इंस्टेस्टिन असक्षिन नहीं सकता है नौ इस पेशन नेड़ आलोपेथिक लान उप्रीट्म वेदर is surgical whether it is chemotherapy radiotherapy which area it may be yoga can be only as adjunct therapy to boost the moral to face the disease patient will be having little better mental setup that he will face it the consequences or complications of cancer when he gets the cancer disease especially relatives should be told that he may not get cured from cancer but only get moral boost with the help of yogic practices now we yogic practices kaya de septe haan pahele to mental tension kam hona hai uska isle pranadharana ujjayi anlom milom omkar gayatri shitali pranayam and meditation shavasana that will be helping and phir kuch asana joe uski flexibility maintain karne ke liye aur pete ke uper jiska kisi ka uper pressure nahi aega only to improve the flexibility we will give the asana to us who may be artifact at pattern written prune position my relocationoyudiya asana naj banging और फिर यदी एक एंसर शरिर के दूसरे इलाके में फैल गया होगा हाथ के हड़ी में फैल गया और फिर भुजगासन करेगा तो उसको फ्रैक्चर हो सकता है है नहीं मोस्त कॉमन नावदेस्ट इन पासिंग मोशन अर्गिलर टाइम और रिटेंशन फिकल मैंटर इन रेक्टम पर प्रोलॉंग टाइम जब हम रोज सबर में मोशन नहीं होती है दो दिन में तीन दिन में एक बार जाते है ऐसे कहील पेशन में देखी कियो तीन दिन में तो दाट इसका रुट कॉंस्टिपेशन और आयर्वेट शास्त्र कहता है कि सर्व जोग जायन्ते प्रजायन्ते मलसंचया सभी बीमारी का जर्द जो है मलसंचय में है बद्धकोष्टता में है और कॉंस्टिपेशन हम डेफिनिटली पूरी मात्रा से योग के जरिये क्यो तो पानी का जो हमारा इंटेक है इस शुड़ भी नॉर्मल वह हम कैसे जान सकते है यह जह हमको तट्टी जो होते हो एकदम कड़क होने लगी या पिशाप कड़क होने लगी तो इसका समझ लेना हमने कि अकल हम 24 गंटे में पानी कम मात्रा में पी आए क्योंकि जब पानी क जो पीशा तायर होते तो ओहां पर पानी रोक लेता है जब अतड के जमा हो जाता है यहां पहर जब मल जमा होता है तो उसले जो पानी इसको खीच लेता है इसलिए मल कठिन हो करता है तो यह मलस अंचे दूर करने के लिए हम डेफिनिटली आप बैस कर सकते हैं अलोपैति में क्या देते हैं मैं आत्राम हम जोर लगाते यह करने के लिए यह जो हिस्सा है आप त्रिय को बहारा सकते Physics program और फिर लगेटि यह तियू देते हैं लो अलोपति में हम क्या कहते हैं कि हाय रफिल डायट लो पानी का प्रमांट बढ़ाओ टीखा मत खाओ ब्लैंड डायट खाओ और फिर लैक्जेटिव परगेटिव देते हैं इस इस इन वी ट्रीटेड विद अलोपेटिक ट्रीटमेंट लेकिन यह जो है यह हम लेना चालू करेंगे तो कुछ दिन के बाद हम उसके अडिक्टिव हो जाते हैं बिना लिये गोली हमें मोशन होती नहीं इसलिए जितना हो सके उतना लाइक्जेटिव परगेटिव की आदत डालना अच्छा नहीं है इसमें सब अब्याद दे सकते हैं सुपाइन पोजीशन की जितने भी आसन आपको मालू में दे सकते हैं सिर्प उसमें देखना है कि उसको कुछ कॉंटर इंडिकेशन है क्या मतलब पेट का कुछ आपरेशन होगा इसके बाद में मलसंचे होता होगा त्पर आम पेट के पर के आसन नहीं दे सकते हैं लेकिन जिसको सिर्फ चिप डिव्टी या नॉन अविलिप्ट ट्रायलेट इसके वाज़े से कॉंस्टिपेशन होगा और किसी प्रकार का अपरेशन नहीं होगा ब्लड प्रेशन नहीं है हार्ट अटेक नहीं है उसको हम यह पूरा मोडिल दे सकते हैं प्रोन पोजिशन में भुजंगासन नौकासन दर्मरासन दे सकते हैं सिटिंग में वजरासन वदरासन परवतासन गोमुकासन वक्रासन यह सभी आसन का अभ्यासम उसको दे सकते हैं स्टैंडिंग में ताडासन चक्रासन त्रिलोकासन त्रिकोनासन दे सकते हैं प् उसमें महत्वपुर्ण एक है वो जो है शंक प्रक्षालन यदि शंक प्रक्षालन का आभ्यास अभी यह दियाम देते हैं तो सभी आतड़े की सापसपई होगे उसका बद्धकुष्टत दूरोने को मदद हो जाएगे छुद्धी क्रिया में हम कपालवाती अगनिसार अगनि कर सकता है और एक मैने में एक बार लगुशंक प्रक्षालन कर सकता है जिसके जरिये पूरे अतड़ियों के सापसपई होगी और उसका बद्धकुष्टता से उसको आराम मिलेगा मंत्र चैंटिंग में ओंकार गायत्री दे सकते मेडिटेशन में आय क्लोजर टेक्निक यह हम दे सकते है तो कॉंस्टिपेशन एक ऐसी चीज़ है कि जो हम योग के जरिये पूरी मात्रा में ठीक कर सकते है और अलोपैथि में उसके लिए कुछ खास दावा नहीं है और जो दावा दी जाते हो अडिक्टिव है उससे आदत पढ़ती है तो वह तालने के लिए हम तो यह जो थी यहाँ से घसके बाहर आता है तो यहाँ पर अगरता है उसको कहते हैं फिसरीन प्री से क्या होग का 맞아 और बाइस मोशन पास करता है तो वहाँ पर उसको घसता है और उसको दर्द होता है तो एका और क्राणिक शिम्टम्स क्या रहेंगे पेशंट जब मोशन पास करता है तभी उसको बहुत दर्द होता है कि पेशंट जाने के लिए डरता है कि वहां पर जाके गया तो फिर दर्द शुरू हो जाते है तो इसलिए जाता है नहीं है अंग स्कूंवा ठोण सभी पूस्ट मोशन प्रफ आधी ऑईितव मोशन तृगव कॉर टौटम्स क्यों यहर अपनी पicular点 स्टीपीश टीचे सर्कुर्ट छराइगि वॉससे जाटम्स वेस्टिचें ऑगा सभी हो जाएगा ए तो अगंकि को पॉथिoi विश्यास सरकल और आवे इस वाट विए अगा वाट वाट की जब खाना खाएंगे तो वेस्ट मैंटर बलकी रहेगा तो उससे वजे से चौंसर थोड़ा थोड़ा कम हो सकता है और फिर लोकल अप्र आप्लिकेशन और यूद अप्लिकेशन अग्जाट विए हम देते एकदम सीवेर उसको कांस्टिपेशन हो गया आठ डस दिन से मोशन ही गया नहीं है पेट फुल गया है ऐसे पेशेंट को पहले मेडिकल लाइन ऑप ट्रीट्मेंट कभी-कभी एनिवा देना पड़ता है या लैक्जेटिव देना पड़ता है जब यह कम हो जाएगा फिर उ पूराख होता है और वहां से पीप आता है उसको कहते है फिस्चुलाइन अनो यह क्यों होता है जो रेक्टम है गुदोदार के उपर का जो आतली का हिस्सा है वहां पर जो उसके बाजु में ग्लाइंड्स होती है वो कभी-कभी फुल जाती है इंफेक्शन वेरे से और करती का इलाज करना चाहिए कभी-कभी अईरुवेद में शारस उत्र करते हो भी चल सकता है लेकिन योग के जरी हमें उसको रहत नहीं दे सकते हैं नाव कमिंग दिए मेटाबोलिक सिंड्रोम मेटाबोलिक सिंड्रोम इट इस अ क्लस्टरिंग अट लिस्ट्री आप थी अच और लुमंगा समक्कि अन इस नहीं अच अ क्लस्टे मुल्स अ कि आप भालिक सिंड्रोम इस सिंड्रोम इसमी मेट इसट लिवसे श्की लेवल वन 50 जादा होगी तो ही ऐस गन्गानस अ यादा चांस को प्टिवल्पिटिंग बड्लेवरिक सिंड्रोम इन ह्ड्य अच् पुमेल, ब्लॉड प्रेशर, इफ इस 140-90 के उपपर हएगा, तो यह चांस अब गटिंग मेटवलिक संड्रोम, पस्टिंग ब्लॉड शुगर, इफ इस मोर दन 126 mg, तन यह वर चंस अब गटिंग मेटवलिक संड्रोम, नो इस युजवली थ्री components if they are there, then it is term metabolic syndrome, इसमें हम दो सिर्फ ज्यादा मात्रा में जो उनका आप ब्यास करेंगे, एक है diabetes और obesity, now genetics and environment, both play important role in development of the metabolic syndrome, genetics कैसे, आपको पता होगा कि diabetes जो है, यह इसको अनुवणशिक कहा जाता है, यदि घर में माब आपको diabetes होगा, तो लड़के को 30, 40, 50, 60 आगे चलके कभी ने कभी तो diabetes हो सकता है, 50-30 परतिशता ऐसे लोग होगे को उनको diabetes नहीं होगा, लेकिन काफी मात्रा में इनको अनुवणशिक्ता आती है, और दूसरा जो है, यह बहुत महत्वपुर्ण है, आजकल की एक्विसी सदी में हम सब मौडन बन गए है, जो lifestyle हमारी बदल हो गई है, उसके वज़े से जो भीमारी होती है, और एक्विसी सदी का जो mental tension बढ़ने वाला काम है, उसके वज़े से diabetes हो सकता है, obesity हो सकती है, उसके कारण हमें मालूम है कि lifestyle disorder में क्या changes क्या हो गए है हम physical activity कम हो गई है, फिर खाना ज़्यादा खाते है, काम नहीं करते है, तो इसके वज़े से obesity बढ़ सकते है, genetic factors influence a family history of diabetes, obesity, sedentary lifestyle, high BPR, more of developing metabolic syndrome, अभी इसमे हम पहले लेंगे है, diabetes, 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 जब pancreas insulin तयार करता है, जो insulin जब खुन में circulate होता है, तो जो पेशी के पास पहुंचता है, तो जो खुन में glucose होता है, हमने खाना खाया, वो अन्नप पच्चन हो गया, और जो glucose, blood में से, अतरियों से, blood, blood से, liver, liver से पेशी में जाता है, तो पेशी में जाने के बाद, पेशी को insulin कहते है, कि ये तेरे काम की चीज़े है, शुगर, ग्लुकोज ले ले, लेकिन जब ये पेशी मानती नहीं है, तब ये ग्लुकोज पेशी में जाता नहीं, और इसलिए blood sugar level बढ़ जाते हैं, that is called diabetes, तो इसको हम insulin resistance भी कह सकते हैं, अब इसके कारण क्या क्या है, ए 50% of लोग diabetes हो जाता है, फिर alcohol consumption, जो लोग ज्यादा मातर में alcohol consumption करते हैं, उनका pancreas जो आइस्ते खराब होने लगता है, जब pancreas के उपर उसका आशर हो जाता है, pancreatitis हो जाता है, तो insulin तयार नहीं होता है, insulin तयार नहीं होगा, तो blood sugar level बढ़ेगी, और फिर he will be labeled as a patient of diabetes, Now diabetes is one disease which can affect any part of the body, शरीर के किसी भी हिस्से पे diabetes का आशर होता है, जैसे हमने देखा था कि आखों पर हो गया retinopathy होती है, retinopathy होने के वाज़े से हमें blood डिखाई देता है, फिर रदय के coronary artery में हो गया तो क्या होता है, coronary artery disease होता है, heart attack आजाता है, यदि kidneys पे, मुत्रपिंड पर उसका आशर होता है, तो kidneys damage हो जाती है, और फिर dialysis करना पड़ता है, कभी किसी को हपते में एक दिन करना पड़ता है, कभी दो दिन करना पड़ता है, फिर पैरों के नस्व में हो गया, तो फिर gangrene हो जाता है, पैर के उंगली जड़ जाती है, या black हो जाती है, gangrene हो जात शुरूवत में कभी-कभी आइसा होती कि थोड़ी-थोड़ी जुन्जनाट हो रही है कहीं तो भी पैर में जुन्जनाट हो रही या पैर नमनेस आ रहा है बजीर हो रहे समझ में नहीं आ रहा है सेंसेशन नहीं आ रहा है फिर बार-बार रिपीटेट यूरिनरी इंफेक्शन होता है कभी-कभी ऐसा होते कि चक्कर आती है भुका रहे खाना नहीं खाया था और एकदम चक्कर आगे अंधरी आगे फिर क्या किया फिर थोड़ा में ग्लुकोस खाया चॉकलेट खाया हाँ फ चेटा बार बार या कभी पयर के औंगली को गैंगरीन हो जाता है मदू में यह कैसा निदान होता है मौलू है यूजवरी पेशन्ट को ये कौन सा तुभी सिंप्टम होता है फिरो डॉक्टर के बाद जाता है फिर शुगर दॉक्र बलड़श्यक करते हैं तो दीखता हरे शुगर तो 300 हो गए यह 301 दिन में हुई क्या यह तो प्रोसेस गए 6 मने से चल रहा था जैसे जैसे शरीर का compromising capacity कम हो जाती है उस दिन हमें लक्षन डिखाए देता है और फिर हम डॉक्टर के पास जाते है और फिर शुगर देखता है सारे 300 हो गए और फिरो diabetes दिकलेर हो जाता है फिर वन कहते हैं उसको diabetes है इसमें ब्लड शुगर टेस्स करते हैं ब्लड शुगर कौन सी करते हैं एक सब्रेट की भूके पेट की उसको कहते हैं फास्टिंग ब्लड शुगर विशुद बीट्में 70 और 110 मिलिग्रम परसेंट और पोस्प्रेंडियल मतलब खाना खाने के बाद दो घंटे के बाद जो प्लड टेस्स करते हैं उसको कहते हैं पोस्प्रेंडियल वो इशुद बी नोट मोर देन 140 मिलिग्रम और अभी और एक हम तपास करते हैं उसको कहते हैं ग्लाइक को सिलेटेड हुमोग्लोबिन यह छे से कम चाहिए ज्यादा नहीं चाहिए इडियूज दे हिस्ट्री ओक लास्ट्री मन्स शुगर लेवल इंट्रियो ब्लड तो लास्ट तीन मेने में अपनी कितनी बार शुग कर बढ़ गए थी वह उससे आपको इंडिकेट करता है यह तपास हम करके डाइबिटी से के हम कन्फर्म कर सकते हैं अभी कॉंप्लिकेशन क्या है डाइबिटीस के यह से बताएगे इस इस साइलेंट किलर इस गोट एफेक्ट अन ओल और अर्गन्स अब दो बोड़ी तो प किलोपैथी में नाउ वन्सीट डाइगनोज इनिशेली इस टेकन अग्यूट सो फर्स्ट पेशेंट हैस्ट तो टेक मेडिकल लाइन ऑफ ट्रीट्मेंट किस प्रकार देते हैं जब शुगर डिटेक्ट होगे तो फिर दॉक्टर उसको दो गोली देता है दो गोली खाने के बाद में बलता है आठ दिन के बाद वापस आके दिखा हम शुगर टेस्ट करेंगे यदि दो गोली के साथ में भी उसकी शुगर लेवल जादा रहेगी तो डॉक्टर कहते कि इतना डोस काफी नहीं तो और डोस देना पड़ेगा ऐसे ट्रायल एर करके आठ दिन में पंद दिन के बाद क्या होगा उसका पंक्रेस से काम करना चालू करेगा इंशलीन से तयार होगा इंशलीन से तयार होगा पर ब्लॉड श्यगर लेवल उसके नियंदाम में आ जाएगी फशिर एक दिन का होगा कि इंशलीन बाराबर तयार हो रहा है और फिर जो पहले घ्राएं फूलीन ब्लॉड चुगा जाएगी इंशलीन ब्लोस कर आएगी पिसद्हें आज मिझे चक्कर आगया ऐसा कि हो गया ऐसा करो जाब ब्लड शुगर चेक करो इज़ ब्लड शुगर चेक कि तो हरे वो 70 हो बहुत कम हो गया मतलब क्या हो गया क्या भी इसकी गोली कम करना जुरूरी है so let his treating doctor decide that he has to reduce the medicine you will not decide it now what yogic practices you can give for the patient शेवासन अर्दाहलासन पौनमुक्तासन सिर्टुबंदासन क्रोकड़ाइल पोजेस नौकासन मत्यासन हलासन चक्रासन यह सभी दे सकते हैं लेकिन यह ध्यान में रखना है कि डाइवेटिस का अर्दाहलावासन दे सकते शलवासन दे सकते नौकासन दोनरासन यह सभी आसनों का अभ्यासम उसको दे सकते हैं इस एक पूरी तर निया जाता है उसमें जो नसे है शुद्ध रखत वाइनी तो यह प्रेशर किसके ऊपर आएगा शुद्ध रखत वह ने के वज़े से उसमें जो अशुद्ध रखता है वो आगे फेका जाएगा यदि आगे फेका गया तो जो इंशुलीन तयार हुआ था पैंक्रियास में जो अशुद्ध रखता है नहीं में था क्योंकि दिस इंडोक्राइन ग्लैंड्स पैंक्रियास जब इंशुलीन तयार करता है तो किसी नली से जाता नहीं है वो डायरेक्ट ब्लड में डालता है पोर करता है तो इसके वज़े से वह अशुद्ध रखता वेने रहेगा यह जब आगे ठेका जाएगा तो क्या होगा इंशुलिन लेवल इंद ब्लड विल इंप्रूप एंड डायबेटिस में कम अंडर कंट्रोल फ सब्सक्राइब ना यह सभी आशनों का अभ्यास करती समय अब दिखे कि उसका जो पेठ है पेट के ऊपर उसका ज्यादा आसर होता है इसमें हमें दोचीज का धयान देना है कि पेठ के ऊपर जो चर्वी है वह भी पिघलना चाहिए इसलिए पहले मैं बताय तो आपको कि प इंसुलीन र्जिस्टन्स कम हो जाएगा इसलिए पेट के चर्बी है कम होने के लिए सब आसन का फायदा होगा सिर्फ इतना देखने कि उसको हाड हाट अटाक ए ब्लट प्रेशर नहीं है फिर स्टैंडिंग में ताडासन दे सकते, चक्रासन दे, त्रिकोनासन दे सकते, त्रिकोनासन दे सकते में वजरासन, विरासन, पदमासन, प्राणायम में अनलों मिलों, उज्याई, सुर्य वेदन, भ्रामरी, भसरिका, ओंकार गायत्री ये सभी अभ्यासम दे सकते हैं क्योंकि इससे मन शांत होगा अपने टर्मिनालोजी सुनियोंगी, stress diabetes, usually stress आने से blood sugar level बढ़ती है, तो यह stress कम हो गया, तो sugar level नॉर्मल हो जाती है, तो यह stress diabetes कम करने के लिए, stress कम करना है, तो stress कैसे कम होगा, तो ओंकार गायत्री, अनलों मिलों एंड मेडिटेशन, that will help, फिर जड़त को कम करना है, हमें तो वमन करने से acid level कम हो जाएगी, acid level कम हो गई, तो क्या होगा, कम खाना खाएगा, कम खाना खाएगा, तो जड़त तो नहीं आएगा, चर्वी जादा मातर में deposit नहीं होगी, फिर agnesar, उडियान, यह तो बहुत महतोपने, दोनों भी हम इसमें द जेना है, तो यह अभ्यास करने से हम उसको एक insulin seiden से तयार होगा, pancreas seiden से काम करेगा, और फिर जो चर्वी है, वो पिगल जाने से insulin resistance कम होगा, और आइस्त आइस्ते उसकी गोलिया कम हो सकती है, अभी next metabolic syndrome is obesity, अभी obesity की कारण जो है, कारण में वहन सा, यह जो नहीं lifestyle है, दि there is no exercise, no movement at all, खाने के इसमें हम कुछ कम किया है के, नहीं खाना तो उत नहीं खाते है, फिर क्या होगा, the input is not balanced with the output, जब ज़्यादा खाना खाते है और काम कम करते है, तो जो energy release होती है, तयार होती है, वो पूरी मातर में यूज नहीं होगी, विकाज यूर नहीं होगी, विक पेट के सामने चर्वी ज़्यादा मातर में बढ़ती है, तो पेट आगे आ जाता है, फिर लिवर में हो जाती है, तो fatty infiltration होता है, फिर स्नायू के बीच में हो जाती है, तो स्नायू रिलैक्स हो जाते है, लिथर्जिक हो जाते है, लैक्स हो जाते है, करनोरीज में हो गए, हाट अटक आता है तो यह सब नहीं होना चाहिए तो क्या होने चाहिए फर्स्ट इंग शुड़ है बैलंस दे इंपूट विड़ आउट वो कैसे हो सकता है बुबेसिटी के जो पेशंट रहते हैं उनकी एक थासियत रहती कि हो बहुत है सब समझता है मुझे कि मैं ज्यादा खाना खाता हूँ काम नहीं करता हूँ तो मुझे बैटता हूं तो I cannot control I cannot resist फिर हम योग के जरय कर सकते हैं तो पहले क्या करना है हमें कि पहले उसका जिचर भी ज्यादा मातर महातर हैं डिपोजित उसको हमें डिजॉल करना है so what you have to do we have to increase the energy expenditure so that we can do by doing all this asana again you have to remember that he should not have any heart attack or blood pressure अब आपके पर लेटना है दोनाथ पीछे बानना है इस प्रकार दोनाथ पीछे बान देना है और पेट के ऊपर हमें पुरी तरफ left side then पुरी तरफ left side. So you're.. you're balancing your body on your tummy and just rotating like this.So that it's Kati Chakra Lolaasana, it'll help to reduce the abdominal fat. Then Vajrasana, Vajrasana, Parvatasana, Gomukasana, Vakkasana, Ushtrasana, Yoga Mudra.. these sitting asana dollars make it, standing in kakasak day to the Tadasana, Chakra-Sana, Really कोनासन कोनासन कटी चक्रासन साड़ बेंदिंग डिटेट वे पादमासन यूज्यल यह लोग उनको पदमासन नहीं जमेगा सुकासन में बैटेंगे अर्दव पदमासन भी नहीं जमता है तो फर्गेट अबॉट उनको जू आसन में कमपल्टेबल एड़ आसन यह आज में किट कंपल्सरी ने ने पदमासन में बैट नहीं है प्राणायाम में अनलो मिलो उज्य शुर्य भेदन शीतली शितकारे ब्रामरी भसरिका दे विल हेल्प टू इंपूरू दर लंग कंपैसिटी देन इट विल इंपूरू दर मेंटल स्टेटस एंड मेडिटेशन करने स उनकी जो आदत है वा आइस्टा आइस्टे बदली होने को मदत होती है मुद्राद बंदाज में ब्रह्ममुद्रा उडियान बंध शुद्धिक्रिया में कपालवात्य अगनिसार if it is not contra-indicated because usually obeys patient he might having a heart problem he might have blood pressure so पहले check करना है अगनिसार दे सकते किने जननीती देने क्योंकि निती करने से नसिका मारगा पूरा clear होगा oxygenation बराबर होगा woman if it is not contra-indicated you can get once in a week once in a week करेगा तो आइस्ट आइस्ते उसके acid level कम हो जाएगी acid level कम हो जाएगे तो तो इंटेक कम हो जाएगा, इंटेक कम हो गया तो उसका वजन कम हो सकता है। Mantra Chanting, Omkar, Gayatri and Meditation Meditation helps to improve the psychology of a given person. Usually they understand the effects of overeating but cannot resist from overeating when they are in the dining hall. One develops the control over temptations on the eating habits by practicing yoga. Yoga will help to develop the understanding to reduce the food intake, thus reduction in the weight is possible. Now coming to the hernia, hernia is a protrusion of intestines through an opening. हमारे पेट के अंदर कितने 29 पूत आठड़ी हां पे रखे, 30 पूत आठड़ी, 6 पूत बड़ी आठड़ी, 29 पूत आठड़ी हां रखे है। और हमारे पेट को यह जो अबड़ूमिन है, पेट मतलब जठर हो गया, लेकिन अबड़ूमिन के जठर है, इसके अंदर जठर है, लिवर है, स्प्लीन है, पैंक्रियाद है, छोटे आठड़ी, बड़ी आठड़ी है। और यह अबड़ूमिन जो है, उसको छोटे-छोटे तीन-चार जगर दर्वाजे है, विंडोस है। यदि पैट के अंदर जब प्रेशर बढ़ता है, तो यह आठड़ी हो छोटे दर्वाजे से बाहर आती है। इसके कारण क्या है, कारण मिमोन सा क्या है। एक भूपिंग कप, बहुत खासी आती है। जो डांगया खोकला बोलते तो हो जो continuous हो खासते रहता है। यह chronic cup, as in bronchitis, tuberculosis, chronic smoker, chronic constipation। bronchitis, chronic smoker fashion के से रहता है, उनको दिन बर खासी आती रहती। कभी आम पूछें क्यों तुमको खासी बहुत आती है। तो बहुत इससे बहुता है। यह smoker को अपना में cigarette पिता हूं, उसके वह से होती है। chronic constipation। जब motion होती नहीं, तो patient क्या करता है, जोर लगाता है। जब जोर लगाता है, तो आतड़ी के उपर pressure आती है। पुरुषों में 50-60 के उमर के बाद में पिशाप के रास्ते पर एक गाठ होती है। उसको कहते प्रोस्टेट यह वह बढ़ जाती है। तो पिशाप के जो रस्ता है, वह छोटा हो जाता है। उसमें से पिशाप जाने को तकलिव होती है। अब यह दोनों constipation या retention of urine उसके लिए वह क्या करेगा जोर लगाएगा। जब जोर लगाएगा तो आतड़ी के उपर pressure आने से वह छोटे-छोटे दरवल से बाहर जाने की संभान होती है। दूसरा, तिसरा cause है, obesity। जब जड़त्वा आता है तो शरीर के सभी एरिया में ज्यादा मात्रा में चर्वी deposit होती है। और जब चर्वी deposit होती है तो सभी नयूशितिल हो जाते है। लैक्स हो जाते है। और फिर उनका contraction उतकर powerful नहीं रहता है। और फिर उसे हरनिया हो सकता है। अलग अलग प्रकार है हरनिया के, ingwainal जो नीचे के हिस्से में होता है, umbilical जो नावी से आता है, ipigastic जो नावी के ऊपर सेंटर लाइन में होता है, femoral जो सिर नीचे होता है, hiatus और incisional. इंग्वینप इंग्वाइनल इस्थ मोज कॉमन इच्छेगे ऋनों बाजू के नीचे के जांगों में छोटे छोटे ऑपनिंग्त होता है वहां से जो अत्रिवाहर आती उसको करेए इंग्वाइनल हर्णिया नाभी से आते उसको अममिलीकल हरिनीज चैनल प्राइब दो नाभी के ऊपर से आता है उसको इपीगास्टिक कहते हैं फिमरल और इमगएनल के थोड़ा नीचे रहते हैं फ्रेट और इंसीजनल रहते हैं जहां से उपर से बड़ी वहीने निच्छ आते अन्नलिक आते वह आगले पीस में दिखाता हूं मैं फिर यह दो बाजों है यह है इंग्वाइनल और उसके नीच्छ है फिमोरल कि यह डाफ्राम है च्छाति और पेट विलग करने आला और हैं से अन्नलिका निच्छ आती है और यह यह असुद्य रगता यह जाती है यह जो अन्नलिका निच्छ आते है जो ओपनिंग वह ए तैनल फिटिंग होगा तो यहां पर कुछ नहीं होगा लेकिन वह ओवेसिटी के वह से लैक्स हो गया तो क्या होगा यह चोट बड़ा हो जाएगा और फिर अननलिका और यह च्छेद में जगा रहेगी उसमें से फिर अतड़ी पेट उपर जा सकता है उसको कहते हैं हाय तो यह सब हरनिया और फिर ल यह सब पांचियो ट्राइप की जो हरनिया है वह सिंटम क्या रहते हैं जहां पर गुबारा जैसे सूजन आते हैं उसको फिर स्वेलिंग रहेगा वहां पर आतड़ी नीचा आएगा उसको गर्गलिंग साउंड आएगा फिर लेट जाएगा तो आतड़ी आंदर चली जाए अब इसमें ट्रीटमेंट क्या है इस विकाज अब दो मेकानिकल डिफेक्ट विकाज जो बड़ी होगे थी इसलिए आतड़ी नीचा आ रही है तो इसको हम योग के जरिए कुछ नहीं कर सकते इसको ऑपरेशन ही करना जरूरी है योगा कैनोट क्योर एट कई बार ऐसा समझ ां जोता है लोग कैसे गुरूराशन देने से हर्निया ठीक हो जाएगा अब गुरूराशन में खडे रहो और जब आप गुरूराशन में खडे रहें गे यह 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 पर आपने यह बाजू ले लिए तो यहां पे आया yhtड़ अंदिक जäre को बीनाव होगे यह चे暗र करने के पहले कभी कभी हम पूछते पूछते सर मुझे हर्मिया चोटा है तो क्या करूं तो उसको हम ख्रिया दे सकते हैं कपालभार्ति वागरा या आसन कुन सा भी नहीं देना है क्योंकि जिसके जरी पेट के ऊपर प्रेशर आएगा और अतेड़ी की साइज बढ़ जाएग क्योंकि यदि प्रेशर आजाएगा तो हर्निया वापस हो सकता है उसको कहते है रिकरंट हर्निया धन्यवाद धन्यवाद I think I have covered all the systems of all the diseases of diasty system खर येज़ और जिसका का तो हरे है ऊपर प्रेंग度 माई लगाभवाब स्ट्टपथर मान पाम और खिनो खिमगरे।